हे गाइज, आप लोगों का top 10 classes की प्यारे सी यूट्यूब चैनल पर आप लोगों का स्वागत है। तो गाइज आज के लेक्चर में हम लोग चर्चा करने वाले हैं कक्षा 12 के फिजिक्स की चैप्टर नंबर 4 का। हम लोग चैप्टर नंबर 4 में उस वहां तक पहुंच चुके हैं। इससे पहले वाले लेक्चर में हमने पढ़ा था बायोसेवर्ट का नियम। उसके बाद बायोसेवर्ट के नियम के अनुसार हम लोगों ने चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण ज्ञात किया था और उसके बाद इससे पिछला वाला जो लेक्चर आया था उसमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात किए थे या चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के नियम हम लोगों ने पढ़ा था। आज की लेक्चर बेहतरीन रहने वाली। आज के लेक्चर में हम लोग सीखेंगे कि बायोसेवर्ट के नियम का अनुप्रयोग अर्थात बायोसेवर्ट के नियम का प्रयोग कहां पर किया जाता है और बायोसेवर्ट के नियम के अनुप्रयोग को बिल्कुल आसान भाषा में सीखेंगे गाइस। पर उससे पहले एक काम, जो चैनल पर नए आए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और दोस्तों के साथ वीडियो को जबरदस्त शेयर करेंगे और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा और जैसा लगे कि आपको लेक्चर कैसा लगता है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। हमने डायग्राम पहले से बना के रखा, कोई बात नहीं, हम आपको डायग्राम फिर से बना के ही दिखाएंगे, टेंशन ना लीजिएगा। ध्यान से समझिए क्या करा कि पहला इनका अनुप्रयोग है कि कोई वृत्ताकार धारावाही कुंडली है। आप ऐसे समझिए कि ये कोई वृत्ताकार धारावाही कुंडली हो गई, ठीक, ये कोई वृत्ताकार धारावाही कुंडली हो गई। इसके अक्ष पर आपको चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। इसके अक्ष पे क्या ज्ञात करना है? चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना। तो मान लेते हैं इसका केंद्र कोई ओ रहा होगा और इसकी जो त्रिज्या है वो त्रिज्या क्या मान लेते हैं? कैपिटल आर मान लेते हैं। इसकी त्रिज्या क्या मान लेते हैं? कैपिटल आर मान लेते हैं। ध्यान से समझिएगा। अब इससे x metre की दूरी पर, इससे x metre दूरी पर एक बिंदु क्या है? P है। एक बिंदु P है जिस पे चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। फिर से हमने कहा कि कोई एक धारावाही कुंडली ले लेते हैं, इसमें जो धारा प्रवाहित हो रही है वो धारा इस प्रकार प्रवाहित हो रही है, इस प्रकार। ध्यान से समझिए। माना कोई वृत्ताकार धारावाही कुंडली है जिसमें I ampere की करंट फ्लो हो रही है, I ampere की धारा प्रवाहित हो रही है। अब जिसके केंद्र O से x metre की दूरी पर एक बिंदु P है जिस पे क्या ज्ञात करना है? चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। तो इस बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करने के लिए हम लोग इस धारावाही कुंडली में दो अल्पांश भाग ले लेते हैं। एक अल्पांश भाग यहां पर ले लेते हैं और एक अल्पांश भाग यहां पर ले लेते हैं। ध्यान से समझिएगा, एक अल्पांश भाग यहां पर ले लेते हैं, इसका नाम dl कर देते हैं, इसकी भी अल्पांश की भाग की लंबाई dl कर देते हैं। तो अल्पांश भाग लेने से ये एक वायर की तरह काम करने लगेंगे, एक छोटे से वायर की तरफ काम करने लगेंगे। और हमको पता है गाइज कि इस अल्पांश के कारण इस बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। तो इस अल्पांश के कारण जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है वो दूरी निकालनी पड़ेगी। तो वो दूरी निकालने के लिए गाइज हम लोग इनको क्या करते हैं, मिलाते हैं।
ठीक, इस पॉइंट को मिला दिए और इस अल्पांश से भी इसकी दूरी को, इसको निकालने के लिए, चुंबकीय क्षेत्र निकालने के लिए इस अल्पांश को भी हम लोगों ने क्या किया, मिला दिया। ध्यान से, ठीक, ये मिला दिया, थोड़ा सा ध्यान से। अब बातें आई कि ये दूरी हमको कैसे पता होनी चाहिए, ये दूरी आपको कैसे पता चले। तो ये दूरी देखिए ध्यान से समझिएगा, तो ये एक जो है आपका समकोण त्रिभुज हो गया है और ये कर्ण का काम कर रहा है। ये किसका काम कर रहा है, कर्ण का। तो कर्ण बराबर क्या होता है, लंब का वर्ग और आधार का वर्ग, लंब का वर्ग और आधार का वर्ग। तो लंब कितना है गाइस, ध्यान दीजिएगा, लंब आपका अंडर रूट में लग जाएगा ये आर स्क्वायर प्लस कितना एक्स स्क्वायर। बात समझ में आया? ये कर्ण की दूरी यानी वो पता होगी। तो जितनी दूरी वो होने वाली है उतनी दूरी आपकी ये भी हो जाएगी r square plus x square. इतनी बातें आपको समझ में आया? इतनी बातें अगर समझ में आया होगा तो हम लोग आगे की तरफ बढ़ते नहीं, तो थोड़ा सा फिर से आपको रिवाइज करा देते हैं। एक हमने धारावाही कुंडली लिया, उस कुंडली में मान लेते हैं कि धारा प्रवाहित हो रही है, तो उसमें I ampere की धारा प्रवाहित हो रही है। अब उसकी त्रिज्या आर है, उसमें दो ठो अल्पांश ले लेते हैं, एक अल्पांश भाग यहां पर है, एक अल्पांश भाग यहां पर है। इस अल्पांश के कारण बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना और इस अल्पांश के कारण बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है, जो कि केंद्र से कितनी मीटर दूरी पर, x metre की दूरी। तो भाई मुझे किसी के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना हो तो जिस अल्पांश के कारण आप चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कर रहे हो, जिस अल्पांश के कारण आप चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कर रहे हो और जिस बिंदु पे ज्ञात कर रहे हो वहां से वहां तक की दूरी पता होना चाहिए। तो वहां से वहां तक की दूरी कितनी है, under root r square plus x square. इतनी बातें आपको समझ में आई? अगर इतनी बातें आपको समझ में आई तो आगे की तरफ चलते हैं। अब ध्यान से समझिएगा, अब चुंबकीय क्षेत्र जो ज्ञात कर रहे हो वो तो आपकी सदिश राशि है, तो सदिश राशि है तो उसको हमको दिशा ज्ञात करना पड़ेगा। तो चलिए गाइस, यहीं पर मेन पॉइंट आता है कि यहां पर आपको दिशा समझना होता है गाइस, और काफी लोग यहां पर गलती कर देते हैं कि दिशा कैसे आता है। तो गाइस एकदम आसान भाषा में हमने दिशा ज्ञात करने के नियम पढ़ के रखा है, तो आइए उसको समझते हैं, ध्यान से समझिए। हमने क्या कहा था, हमने आपको बताया था कि जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करनी हो, जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करनी हो उस तरफ हम अपना दाहिने हाथ की अंगुलियां फैला देते हैं। उस तरफ हम लोग अपने दाहिने हाथ की अंगुलियां को क्या कर देते हैं, फैला देते हैं। क्या कर देते हैं, फैला देते हैं। फिर से हम कह रहे हैं, जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना रहता है उस बिंदु की ओर हम लोग क्या करते हैं, अपनी दाहिने हाथ की अंगुलियों को फैला देते हैं। क्या करते हैं, फैला देते हैं। तो चलिए हम लोग सबसे पहले इस अल्पांश के कारण इस P पर जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है उसकी दिशा ज्ञात करते हैं, उसकी दिशा ज्ञात करते हैं। चलिए ज्ञात करते हैं। तो हमने क्या बताया, नियम क्या बताया कि दाहिने हाथ को उस बिंदु की ओर खोलेंगे, उस बिंदु की ओर फैलाएंगे जिस पे चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। तो किस पे ज्ञात करना भाई, P पर ज्ञात करना। किस पे ज्ञात करना है, P पे। तो हम लोग करते क्या है, ध्यान से समझिए। अब अपने हाथ को इस प्रकार देखिए, अपने दाहिने हाथ की अंगुलियों को उस P की ओर खोल दिए जिस पे चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना था। तो ये अंगूठा किसकी दिशा को बताता है? अंगूठा धारा की दिशा को बताता है। अर्थात आप ध्यान से समझिएगा, ये ऐसे देख लीजिए, ये अंगुलियां उस P की ओर इंगित कर रही हैं जिस पे आपको चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है, और ये अंगूठा इस कुंडली में बहने वाली धारा की दिशा को व्यक्त कर रहा है। थोड़ा सा ऐसे देखिए, ये जो अंगूठा है ये कुंडली में बहने वाली धारा की दिशा को इंगित कर रहा है, अर्थात धारा आपकी बाहर की तरफ है। ये ऐसे अल्पांश के कारण जो धारा प्रवाहित हो रही है, अल्पांश में जो धारा प्रवाहित हो रही है उसकी दिशा बाहर की तरफ है। तो भाई ये जो हथेली है वो बताता है चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को। हथेली क्या बताता है? चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को। तो ये देखो हथेली क्या बता रहा है, लंबवत, इस अक्ष के लंबवत बाहर की तरफ चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को बता रहा है ना। अब इतना तो हाथ हम आपको टेढ़ा कर नहीं सकते भाई, टूट जाएगा हाथ, ध्यान। तो मैंने आपको समझाने का फुल प्रयास किया गाइस। आपको करना क्या जानते हो, आपको अपने जो ये दाहिना हाथ है उस बिंदु की ओर कर देना है जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। तो इस आप हाथ को ऐसे कीजिएगा, ये तो ये अंगूठा जो है ना इसे कुंडली में बहने वाली धारा की दिशा को व्यक्त करेगा, अर्थात धारा की दिशा ऐसे बाहर की तरफ होगा। तो जो ये हथेली है वो हथेली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को व्यक्त करेगा। चलिए, तो आप समझ ही गए होंगे। अब तो मैं कहता हूं ये हथेली किधर बता रही, लंबवत बाहर की तरफ। तो ये अल्पांश के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा वो जो उसकी दिशा हो जाएगी वो कुछ इस प्रकार हो जाएगी गाइस, ध्यान से समझिएगा, वो कुछ इस प्रकार हो जाएगी, इसका नाम हो जाएगा डीबी। ठीक, समझ में आया बात, इतनी समझ में आई। अब वही पुराना प्रोसेस, अब इसके कारण, इस डीएल के कारण मैंने क्या बोला था भाई, अब बोलो, दाहिने हाथ की उस बिंदु की ओर, दाहिने हाथ की अंगुलियों को उस बिंदु की ओर खोलते हैं जिस बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है। बात समझ आ रहा है ना। अब बोलो, ये अपना दाहिना हाथ, आपका भी दाहिना हाथ होगा, होगा ना, होगा ना। तो ध्यान से समझिएगा, हमने क्या कहा, दाहिने हाथ की सीध अंगुलियों को उस बिंदु की ओर खोलते हैं, लो जिस पे चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है उस बिंदु की ओर खोलते हैं, दाहिने हाथ की उंगलियों को उस बिंदु की ओर खोलते हैं। तो ध्यान से समझिए, ये लीजिए, दाहिने हाथ की अंगुलियों को हम लोगों ने उस बिंदु P की ओर खोल दिए, उस बिंदु P की ओर खोल दिए जिस पे चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना था। समझ में आ रहा है? ध्यान से समझिएगा, इतनी बातें आपको समझ आ रहा है। अब देखिए, तो ये अंगूठा किसकी दिशा को व्यक्त कर रहा है? धारा की दिशा को। अर्थात इस अल्पांश के कारण जो धारा की दिशा है वो अंदर की तरफ है, वो अंदर की तरफ है, किधर की तरफ है? अंदर की तरफ। और जो चुंबकीय क्षेत्र है उस चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को कौन बताएगा? हथेली। और ये हथेली किधर है? नीचे की तरफ। अर्थात चुंबकीय क्षेत्र की जो दिशा हो जाएगी वो लंबवत नीचे की तरफ होगी, अर्थात अंदर की तरफ। ध्यान से, तो ये जो चुंबकीय क्षेत्र है वो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की दिशा ये ऐसे कुछ हो जाएगा।
ये भी हो गया डीबी। इतनी डायग्राम आपको समझ में आया गाइज? अगर डायग्राम समझ में आ जाएगा तो सारा डेरिवेशन कुछ भी नहीं है यार। हमने पहले से डायग्राम बनाया था, पर आपको डायग्राम समझाने के लिए हमने फिर से बना रहे हैं, ठीक। उसके बाद ध्यान समझिएगा। अब हम लोग वही करते हैं पुराना काम, इस सदिश का, इस सदिश का और इस सदिश का वियोजन करते हैं। तो इस सदिश का वियोजन करने के लिए एक अक्ष खींच देते हैं, एक अक्ष खींच देते हैं ये, उसके बाद इस अक्ष को इधर की तरफ बढ़ा देते हैं, ये हो गए। अब ध्यान से समझिएगा, आपको एक बात पता होगा, जो क्षैतिज होता है वो कॉस का काम करता है, जो ऊर्ध्वाधर होता है वो साइन का। तो इस डीबी के कारण ये लाइन किसका काम करेगा, dB sine phi, dB sine phi. और इस डीबी के कारण ये वाली लाइन किसका काम करेगा, डीबी डीबी साइन फाई। ध्यान से समझिएगा, एक मिनट, एक मिनट, ध्यान से, एक मिनट, थोड़ा सा आप थोड़ा सा देखिए, फिर से ध्यान दीजिए। आप देखिए ये जो डीबी है, इस डीबी के लिए ये लाइन किसका काम कर रहा है, क्षैतिज का। ये लाइन किसका काम कर रहा है, क्षैतिज का, क्योंकि वो आपका जो ऊर्ध्वाधर लाइन है ये है, जो ऊर्ध्वाधर लाइन है ये है। तो इस डीबी के कारण ये जो लाइन हो जाएगी, ये लाइन हो जाएगी डीबी कॉस फाई। क्या हो जाएगा, डीबी कॉस फाई। और वही लाइन ये भी काम कर रही है, ये क्षैतिज लाइन है, ध्यान से समझिएगा ये, क्योंकि आपका जो ऊर्ध्वाधर लाइन वो ऐसे है, ये आपके इस प्रकार है, ऐसे रखा गया, ऐसे ये लाइन है, तो क्षैतिज लाइन होगी ना ये। और ये इस डीबी के कारण ये डीबी कॉस फाई हो जाएगा। अब कहोगे फाई क्या है सर, फाई कहां से पा रहे हो? फाई ये कोण है, ये फाई ये कोण है और फाई ये वाले कोण है। भाई इसको बायोलॉजी वाले क्या करेंगे, याद कर लेंगे, और मैथ वाले अपना सोच विचार करें कि फाई कहां से आया, फाई कहां से आया, सोचिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा फाई कैसे आ रहा हुआ। ठीक, अब आप समझिए, जितना यहाँ पर कोण होगा उतना कोण यहाँ पर भी होगा, और वही प्यारा वाला कोण यहाँ पर भी हो जाएगा, अर्थात फाई यहाँ, फाई यहाँ, फाई यहाँ, फाई यहाँ। इतनी बातें आपको समझ आई। अब क्या करते हैं, देखिए ये डीबी क्या हो गए, cos phi, dB cos phi, परंतु ये जो इस डीबी के कारण होगा वो यहाँ पर डीबी क्या हो जाएगा, साइन फाई, ये क्योंकि ऊर्ध्वाधर लाइन की काम कर रही है। और इस डीबी के कारण भी जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी वो भी डीबी साइन फाई हो जाएगा। बात आपको समझ में आ, इतनी बातें आपको समझ में आ। हमने केवल इस चुंबकीय क्षेत्र की क्षैतिज घटक और ऊर्ध्वाधर घटक को अलग किए हैं, इतनी बातें क्लियर हुई। अब क्या करना, आप ध्यान से समझिए। हमने क्या आपको बताया कि ये डीबी कॉस फाई और डीबी कॉस फाई एक दूसरे के विपरीत है, एक दूसरे के विपरीत है, तो एक दूसरे को निरस्त कर देंगे, और डीबी साइन फाई और डीबी साइन फाई ये दोनों एक ही दिशा में है, इसलिए इन दोनों का परिणामी आपस में क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। इतनी बातें समझ में आई। तो बताओ, अर्थात इस अल्पांश के कारण, इस अल्पांश के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र मिल रहा है वो क्या मिल रहा है, dB sin phi मिल रहा है। क्या मिल रहा है, dB sin phi. बात समझिएगा मैंने क्या कहा, इस अल्पांश के कारण जो बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र मिल रहा है वो dB sin phi मिल रहा है। तो आप लोगों के मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि ये कहाँ जा रहे हैं, भाई ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हो गए हैं, तो एक दोनों को निरस्त कर देंगे। क्यों? क्योंकि दोनों का परिमाण जो परिमाण है आपस में क्या है, इक्वल है। समझिएगा। तो हमको जो बात पता करनी थी वो पता चल गया कि बिंदु P पर जो चुंबकीय क्षेत्र है वो dB sin phi के बराबर है। अब हम लोग अगर पूरे कुंडली के कारण निकालेंगे तो इस पार्ट का क्या कर देंगे, समाकलन कर देंगे। तो गाइज अब आपको ये रचना या डायग्राम हार्ड जरा सा भी नहीं लगना चाहिए। अब उस रचना या डायग्राम को हम लोग यहाँ पर बना के रखे हैं। अब इसको क्या कर देते हैं, मूव कर देते हैं और वहां पर इसके लिए व्यंजक निकाल लेते हैं। गाइस चलिए हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले तो हम लोग क्या निकालते हैं, इस अल्पांश के कारण बायोसेवर्ट के नियम से इस अल्पांश के कारण इस बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र, तो लिखेंगे अल्पांश dl के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, ध्यान से समझिएगा। तो इसके कारण जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र है वो dB हो जाएगा। क्या हो जाएगा, dB। और हम लोगों ने पढ़ा है क्या होता है, mu naught upon 4 pi I delta L sine theta upon कितना, आर स्क्वायर. और आपको एक बात बता दें बढ़िया सा, ये आर जो है ना इस P से लेके यहाँ तक की दूरी होती थी, तो ये तो दूरी हमने निकाला है अंडर रूट में r square plus x square. तो यहाँ पर रखेंगे dB बराबर mu naught upon 4 pi I delta L। भाई एक बात और ही नोट कर लो, थीटा कितो है, 90 है। कितो है भाई, 90 है। ध्यान समझिएगा। आपको बताएं, जब भी वृत्त के परिधि पर कोई एक स्पर्श रेखा खींचते हो तो हमेशा 90 अंश का कोण बनाता है। क्यों? क्योंकि ये जो dl आपने अल्पांश लिया है वो एक छोटे से तार की तरह व्यवहार कर रहा है, और इस पे एक सीधी रेखा आप खींच रहे हो तो ये ऐसे एक सीधी रेखा खींचोगे तो कितना अंश का एंगल बनेगा, 90 अंश का ना। तो थीटा वहां कितना है, 90 है, तो साइन 90 अंश का मान 1 हो जाता है, इसलिए हम लोग नहीं रख रहे हैं। अब r के स्थान पे क्या है, अंडर रूट में r square plus x square का होल स्क्वायर, ध्यान से समझिए, का होल स्क्वायर।
अब जब इसका होल स्क्वायर करेंगे तो यहाँ से अंडर रूट अर्थात करणी गायब हो जाएगा, तो क्या आ जाएगा dB बराबर म्यू नॉट अपान 4 पाई ये I delta L बटे क्या मिल जाएगा r square plus x square. समीकरण नंबर क्या आ गए 1। अर्थात बायोसेवर्ट के नियम के अनुसार छोटे से भाग यानी dl के कारण जो बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होगा वो dB बराबर म्यू नॉट अपान 4 पाई I del L अपान कितना आ जाएगा कैपिटल R का वर्ग प्लस x का वर्ग। इतनी बातें समझ में आई, समझ में आया ना। अब आगे समझिएगा, जो बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ है वो dB sin phi और dB sin phi, dB sin phi, एक मिनट एक मिनट, यहाँ थोड़ी सी ठीक, यहाँ ये यहाँ कास होना चाहिए था, मिसप्रिंट हो गया है, तो ध्यान समझिएगा। dB cos phi और dB cos phi एक दूसरे को क्या कर देंगे, निरस्त कर देंगे, एक दूसरे को क्या कर देंगे, निरस्त कर देंगे। लिखेंगे P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र dB cos phi तथा dB cos phi एक दूसरे को निरस्त कर देंगे, एक दूसरे को निरस्त कर देंगे, निरस्त कर देंगे। ठीक, अतः पूरे कुंडली के कारण, पूरे कुंडली के कारण वृत्ताकार धारावाही कुंडली के कारण P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र क्या मान लेते हैं, कैपिटल B। पूरे कुंडली के कारण क्या मान लेते हैं, कैपिटल B बराबर हो जाएगा integration of dB sine phi. आपने देखा था ना, अभी हमने डायग्राम में आपको समझाया था कि P के कारण जो भी चुंबकीय क्षेत्र होगा वो dB sin phi के समाकलन के बराबर हो जाएगा। चलिए यहां से समीकरण 1 से dB का मान रखते हैं, तो यही लिख देंगे समीकरण 1 से dB का मान dB का मान रखने पर, ध्यान समझिए, रखने पर, ये बात आपको समझ में आई। अब आप देखिए B बराबर कितना हो जाएगा, चलिए dB का मान रखते हैं, कितना है, म्यू नॉट अपान 4 पाई है, फिर उसके बाद क्या है, आई है, डेल्टा L है, फिर कितो है, R square plus x square है। इतनी बात आपको समझ में आ रही है ना। अब इतनी बातें आपको समझ में आ गई। अब हम क्या करते हैं, ध्यान से समझिएगा, और साथ में क्या लगा हुआ है, साइन फाई लगा हुआ है। अब साइन फाई को वहाँ से हटा लेते हैं। साइन फाई बराबर क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, यहाँ आ जाइए त्रिभुज में, त्रिभुज यहाँ देखिए, ये त्रिभुज दिख रहा है OPDL, या यहाँ यही नाम दे दीजिए। तो AOP, त्रिभुज AOP में, ठीक, साइन फाई का मान निकालना है, तो साइन फाई बराबर होता है लंब बटे आधार। क्या होता है, लंब बटे आधार। ध्यान से समझिएगा। अब लंब कौन है और आधार कौन है, चलिए लंब और आधार निकाले हम लोग, ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ लंब कौन है, सॉरी लंब बटे कर्ण होता है, लंब बटे क्या होता है, कर्ण। साइन फाई बराबर क्या होता है, लंब बटे कर्ण। अब लंब आपका कौन है, ये देखिए लंब कौन है, ये कोण के सामने वाली भुजा लंब कहलाती आर, और कर्ण कौन है, ये कर्ण कौन है, अंडर रूट में आर स्क्वायर प्लस कितना है, एक्स स्क्वायर। तो लंब बटे क्या आ गए, कर्ण आ गए। तो साइन फाई का मान मिल गया, उठा के यहाँ रख दो भाई, बी बराबर क्या मिल गए, इंटीग्रेशन म्यू नॉट अपान कितो 4 पाई I delta L बटे R square plus x square. Sine phi का मान कितना रखेंगे, इंटू are बटे क्या रखेंगे, करड़ी में आर स्क्वायर प्लस कितना, एक्स स्क्वायर। ध्यान से समझिएगा। अब इसी को आगे हल करते हैं, आइए ध्यान से समझिएगा। अब इसको हल करते हैं हम लोग। B बराबर कितना आ जाएगा, B बराबर integration mu naught upon 4 pi, क्या mu naught upon 4 pi I del L R square plus x square. इसके पावर कुछ नहीं है तो इसके पावर हम एक लगा सकते हैं। ध्यान से समझिएगा, ये इंटू are लिख रहे हैं, इंटू क्या लिख रहे हैं, आर पूरे के बटे। अब देखिए ये अंडर रूट हटा रहे हैं, यहाँ से करणी हटा रहे हैं, तो यहाँ हम लोग पावर 1/2 लगा देंगे। आपको पता है ना, करणी हटता है तो 1/2 लग जाता है, 1/2, तो ये पावर 1 बटे क्या लग गए, 2 लग गए। अब आप ध्यान से समझिएगा, बी बराबर म्यू नॉट अपान कितो आ गए, 4 पाई आ गए, ये I delta L. अब ध्यान से समझिएगा, इंटू कितना हो गए, आर हो गए। आप यहाँ से समझिए, क्या करना है, ये पावर 1 है, ये पावर 1/2 है और आधार समान है, तो आपने ये वाला फार्मूला पढ़ा होगा, ए के पावर m और इंटू ए के पावर n बराबर हो जाता है ए के पावर m plus n, ए के पावर m into ए के पावर n, आधार बराबर है तो घात जुड़ जाती है। तो भाई हम लोग ये वाले फार्मूले का क्या कर रहे हैं, उपयोग कर रहे हैं, ए के पावर m into ए के पावर n बराबर ए के पावर m plus n। ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ क्या है, देखिए आधार क्या है आपका, are square है, क्या है are square और प्लस कितना है एक्स स्क्वायर। अब पावर कितना है इसका, 1 है और 1/2 जोड़ दीजिए, ध्यान से समझिएगा। अब आगे क्या है, b बराबर कितना मिल जाएगा, म्यू नॉट अपान 4 पाई, ये इंटीग्रेशन, यहाँ आई क्या करते हैं, I delta L बटे ए और इंटू क्या हो गया आर, इनको जोड़ दोगे ना तो R square plus x square power कितना आ जाएगा 3/2, इन दोनों को हल करोगे 3/2 आ जाएगा। ठीक, इनमें से ध्यान से समझिएगा गाइस, इनमें सब राशियां नियतांक है, केवल इसको छोड़कर सारी चीज बाहर आ जाएंगी, उनका समाकलन नहीं होने वाला है। तो क्या आ जाएगा, b बराबर म्यू नॉट अपान 4 पाई आई क्या आ जाएगा r square plus x square के पावर कितना है 3/2 है, इतना समझिएगा। अब इंटीग्रेशन ऑफ डेल्टा एल बचा, यहाँ आई इंटू are आ गया, ध्यान से, ठीक, इतनी बात आपको समझ में आ रही है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ डेल्टा आर का समाकलन करते हैं। तो डेल्टा आर क्या है, जब डेल्टा आर का समाकलन करोगे तो ये पूरे डेल्टा आर परिधि का छोटा सा भाग है, पूरे का समाकलन करोगे अर्थात 2 पाई आर आ जाएगा। तो भाई इसका समाकलन आएगा डेल आर एल बराबर क्या हो जाएगा 2 पाई आर, कितना हो जाएगा 2 पाई आर, यानी इनका इंटीग्रेशन करोगे 2 पाई आर आ जाएगा। तो बी बराबर कितना मिल गया म्यू नॉट अपान 4 पाई, यहाँ I R और फिर ये आर स्क्वायर प्लस कितना एक्स स्क्वायर के पावर 3/2 और यहाँ इंटू इसका समाकलन किए 2 पाई आर आ गए। ध्यान समझिए, ये पाई से क्या हो जाएगा, पाई आपका कैंसिल हो जाएगा, 2 1 के 2 दूनी 4, तो आपको मिला बी बराबर म्यू नॉट अपान 2, ध्यान से ये I R का गुणा आर से हो गए आर स्क्वायर और पूरे के बटे r square plus x square के पावर 3/2 मिल गए। तो ये बी बराबर क्या मिल गया, चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक।
ये क्या मिल गया, B बराबर चुंबकीय क्षेत्र के लिए व्यंजक। आप ध्यान से समझिए, जो B बराबर आपको क्या मिला, mu naught I R square बटे कितना हो गया, ध्यान से समझिए, बटे 2 mu naught upon 2 I R square R square plus x square की पावर 3/2। ये पूरे धारावाही कुंडली के कारण P पर जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ है ना, उसके लिए व्यंजक है, उसके लिए परिमाण आया है। ठीक, इतनी बातें आपको समझ में आई गई, इतनी बातें आपको समझ में आया। अब हम लोग आगे क्या करते हैं, यदि हम मान लेते हैं स्थिति आगे मानेंगे, स्पेशल कैसे मानेंगे। अब वो स्पेशल कैसे मानने के लिए हमको एक इस पार्ट को क्या करना पड़ेगा, मूव करना पड़ेगा। तो गाइज एक बार पुनः इनको यहाँ तक फिर से समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग स्पेशल कैसे देख लेते हैं। हम लोग को क्या करना था, इस अल्पांश डीएल के कारण P पर चुंबकीय क्षेत्र पता करना था। तो अल्पांश डीएल के कारण बिंदु P पर जो चुंबकीय क्षेत्र हुआ dB बराबर म्यू नॉट अपान 4 पाई हुआ, I del sine theta upon R इसका। ये तो बायोसेवर्ट का नियम है। अब इस बायोसेवर्ट के नियम से हमने निकाला dB बराबर म्यू नॉट अपान 4 पाई I del, और यहाँ थीटा कितना हो रहा था, 90 हो रहा था, तो साइन 90 अंश का मान 1, तो कहानी साइन थीटा कहानी खत्म हो गया। फिर बटे आर स्क्वायर था, आर वो दूरी है जिस बिंदु पर ज्ञात करना रहता है वो, और जिसके कारण ज्ञात करना है, यानी अल्पांश और पी की दूरी कितनी है, अंडर रूट में are square plus x square. इसका वर्ग किए थे R square plus x square आ गया। समीकरण नंबर क्या हो गया, 1 हो गया। इतनी बातें आपको समझ में आई। अब हम क्या करते हैं, उस P पर जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ था, हमने भी समझा था कि ये dB cos phi और dB cos phi एक दूसरे को निरस्त कर देते हैं, तो बचता क्या है, dB sin phi, और ये दोनों dB sin phi इस पूरे कुंडली के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हुआ है, इस छोटे से चुंबकीय क्षेत्र का इंटीग्रेशन के बराबर होगा। तो पूरे कुंडली के कारण निकाला गया, तो ये dB sin phi का समाकलन किए, तो dB sin phi का समाकलन किए तो ये dB का मान रखे, sin phi का मान हम लोगों ने इस त्रिभुज से निकाल कर ये रख दिए यहाँ पर, बाकी पार्ट का समाकलन किए। समाकलन करने के बाद गाइज आपको ये व्यंजक मिला। अब यहाँ पर हम लोग स्पेशल कैसे देखेंगे, ठीक, तो इसको मूव करते हैं। स्पेशल केसेस या विशेष स्थिति, विशेष स्थितियां, ध्यान से समझिए। अब बातें क्या आती हैं विशेष स्थितियां में, स्पेशल केसेस में क्या होता है, यहां पर रखते हैं, हर एक स्थिति मानते हैं। क्या मानते हैं, सबसे पहली स्थिति ध्यान से समझिएगा। यदि हम मान ले, यदि x 0 हो जाए, यदि x का मान क्या हो जाए 0, यदि x 0 हो जाए, आप इसका मतलब समझो, 0 तो रखोगे तो पता चल रहा है, पर आप डायग्राम से समझो, x 0 होने का मतलब समझ रहे हो, ये जो दूरी O से लेके P की दूरी x मान रहे हो, वो P अब चला रहा है वृत्त के केंद्र पर, P किस पे आ रहा है, धारावाही कुंडली के केंद्र पर आ जा रहा। x 0 होने का मतलब ये बिंदु P धारावाही कुंडली के केंद्र पे आ गया ना, तो x, यदि x बराबर 0 अर्थात धारावाही अर्थात धारावाही कुंडली के केंद्र पर, कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। चले अब फार्मूले पे चलते हैं। बी बराबर कितना हो जाएगा, म्यू नॉट अपान 2, ठीक, कितना है I R square, I R square और पूरे के बटे कितना है आर स्क्वायर और प्लस एक्स स्क्वायर, एक्स के स्थान पे 0 पावर 3/2। ध्यान से समझिएगा, बी बराबर कितना आ गया म्यू नॉट अपान 2, ये I R square, अब यहाँ 0 का कोई मतलब नहीं, आर स्क्वायर, ठीक, पावर 3/2। ध्यान से समझिएगा। अब क्या करते हैं, ये 2 से 2 क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास क्या मिलेगा, बी बराबर म्यू नॉट अपान 2, यहाँ I R square पूरे के बटे आर क्यूब, पूरे के बटे आर क्यूब. तो ध्यान से समझिए, ये आर क्यूब ना, तो ये 3 ठो ये 2 ठो कट जाएंगे, यहाँ एक बचेगा, तो बी बराबर कितना आ गया म्यू नॉट अपान 2 आई बटे आर. अर्थात जब x की वैल्यू 0 आ गई तो धारावाही वृत्ताकार कुंडली के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वो म्यू 0 अपान 2 आई बटे आर के बराबर हो जाएगा। दूसरी केस क्या होती है, यदि फेरों की संख्या n हो, यदि फेरों की संख्या क्या हो, n हो, तब क्या होगा, यदि फेरों की संख्या n हो तब, तो b बराबर क्या हो जाएगा, यहीं पर म्यू 0 अपान 2, यहीं n का क्या हो जाएगा गुणा n आई बटे कितना हो जाएगा r। तो इस प्रकार गाइज स्पेशल केसेस भी आपके क्या हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। तो I hope कि वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा गाइज। और कहीं भी कोई भी डाउट रह गया होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। और आज का लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए गाइज आप वीडियो देखिए और एंजॉय कीजिएगा। Thank you dear student. जय हिंद, जय भारत।